बिग बॉस OTT Seasons 2 बीनर एलवीस यादो और अब से एक मलहान के भी छड़ गया बंपर वार बिग बॉस की ट्रॉफी लोटाने जा रहे हैं एलवीस यादो अब एलवीस यादो ने लगा दिया आरोप अब से एक मलहान करवा रहे हैं सनातन सेर की निगेटिव पियार एल्विस होगे नराज बोला कि ये ट्राफिक बिग बॉस ले जाईए एल्विस यादो को बनाया जा रहा है बार बर निसाना जो लड़का अपनी मैनस से मुकाम हासिल किया है उसको पीछे गिराने के लिए क्यूं हो रहा है ऐसा घटिया सर्यंत जिस लड़के की पॉपुलरिटी पूरा देश मान रहा है हर यूवा इसके बीचे दिवाना है उसे किसी की निगेटिव प्यार कराने की क्या जरूरत पिछले कुछ दिनों में सोचल मीडिया पर बिग बॉस OTT सीजन 2 के विनर एल्विस यादो और रन अप रहे अब इसे एक मलहान के बीच कोल्ड वार चिला है दोनों के फैंस एक दूसरे से सोचल मीडिया पर भिड़े हैं बीच में अब इसे एक मलहान ने रियक्ट किया था सफाई भी दी थी तो इस पर एल्विस यादो ने जबाब भी दिया था कहा था कि जब नाम ही नहीं लिया है तो वो क्यों भी इच में बोलने लगे मतलब उन्हें पता है कि वो ऐसा ही कर रहे है अब निगेटी पियार के कारण अब एल्विस यादो एकदम परिशान हो चुके है उन्होंने अपनी ट्रॉफी लोटाने तक की बात कह दी है अपने ब्लाग में एल्विस यादो ने बिग बॉस ओडिटी टू की ट्रॉफी को दिखाते हुए कहा भाई इसे ले लो मुझे बक्स दो इसे ले लो भाई देख लिया ट्विटर पर पोस्ट वोस्ट यार इसको कोरियर कराओ हमारा पीचा छोड़ो भाई हाथ जोड रहा हूँ तुम लोगों के आगे इसे ले जाओ यही मेंजर है यह घोड़ा भी ले जाओ यह भी वहीं का है बिग बॉस का हमें कुछ नहीं चाहिए च्याही जिंदगी हो रखी है हमें चाहिए सुकून प्यार भरी जिंदगी जैसा हमारे पहला चल लहा था हमें ना चाहिए यह सारी चीजे एलविस यादो जे ट्रॉफी को उठा कर उस पर लिखे टेक्स्ट को पढ़ा बिग बॉस OTT2 विनर फिर कहा हूँ मैं वैसे ओन रिकार्ड मगर यह चाहिए तो इसे अपने घर ले जाओ और यह सारी चीजे बैक आउट प्लीज प्लीज देखा मैंने सारी चीजे मुझे इन सब का जिक्र करना भी नहीं है इतने दिन बाद मैं घर आया हूँ थोड़ी सी देर के लिए हूँ मेरा काम दंदा बढ़ियां चल ला है मुझे इन चीजों में पढ़ना नहीं ना मुझे किसी की गैरलत में लगना है मुझे अपना पैसा फुसा कमाना है अपने आपको प्रपर्टी की चिंता नहीं है गाड़ी और खड़ी करनी है इन चीजों से बाहर हूँ इसकी दरकार है मुझे भाई एक बार मैसेज कर डालो जानकारी के लिए बता दे कि अपसेख मलहान पर आरोप लगाया था कि यूटूबर ने अपनी यानि उनके खिलाफ यूटूबर पैच है जानकारी के लिए बता दे कि अपसेख मलहान पर आरोप लगाया था कि यूटूबर ने उनके खिलाफ ट्विचर पर 25 लाक रुपए दे कर निगेटिव पियार करवाया है इसके बाद अपसेख मलहान ने जबाब दिया था कि उन्होंने ऐसा कुछ ने किया है वो 25 लाक या 25 रुपए ना दे साथी एल्विस संग रिस्ते अच्छे होने की बात कही थी ऐसे ही बाते बढ़ती गई दोनों के तरफ जवाब आता गया और फैन सोसल मीडिया पर लड़ते रहें जिससे अब विनर ने ये वीडियो बनाया है वैसे एल्विस चादो के विसे में आपका क्या प्रतिकरिया है अपनी प्रतिकरिया जरूर दे बने रहें जेटी नियूज के साथ लेगी नगर ये खबार आप यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पर देख रहे हैं तो प्रतिकर प्रतिकर फालो का ना ना भूलें